आप सभी का स्वागत है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने जो नोटिस जारी किया था और उसमें बताया था कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये डिमांड कर रहे हैं कि NEET फेज वन और फेज टू का रजिस्ट्रेशन डेट को एक्सटेंड किया जाए, इसलिए 26 तक एक्सटेंड किया जाता है। एनटीए वालों, मैंने पोल किया था, 20,000 स्टूडेंट्स ने पोल में पार्टिसिपेट लिया और उसमें से 82,000 ने कहा कि इसका कोई ज़रूरत नहीं था, हमें रिजल्ट चाहिए। सिर्फ 10% स्टूडेंट्स ने ही कहा कि हाँ ये एक्सटेंशन जरूरी था। खैर आप सभी देख लो। अब हम पॉइंट पे आते हैं। जैसे ही बॉम्बे हाई कोर्ट ने ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को आदेश दिया कि इन दोनों स्टूडेंट्स का एग्जाम दोबारा कंडक्ट किया जाए, उसके दो घंटे बाद ही एनटीए ने ये एक्सटेंशन वाला नोटिस जारी कर दिया। इसका मतलब क्लियर है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के नॉलेज में ये बात थी कि इन दोनों स्टूडेंट्स का क्वेश्चन पेपर और ओएमआर सीट मिसमैच हुआ है। दूसरा पॉइंट, क्या नेशनल टेस्टिंग एजेंसी सिर्फ दो स्टूडेंट्स का ही था? क्या दोनों स्टूडेंट्स का मैनुअली ओएमआर सीट चेक नहीं कर सकता था? क्या मैनुअली भी चेक कर सकता था? मैनुअली चेक नहीं किया, इसका मतलब यह है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को NEET Result जारी करने में कुछ और समय चाहिए था, इसीलिए इसने कोई भी अपोज हाई कोर्ट में नहीं किया। कर सकता था, सभी रूल्स एंड रेगुलेशन गाइडलाइंस होते हैं हर एक पॉइंट पे। अब मैं आप सभी को बता रहा हूं एनटीए को रिजल्ट में और टाइम क्यों चाहिए था। एनटीए को इस बार से बहुत ज़्यादा प्रेशर और लोड है। लगभग एनटीए सारा एग्जाम कंडक्ट कर रहा है। एनटीए जब कंट्रोल नहीं कर पा रहा है सभी एग्जाम को, तो एग्जाम्स कंडक्ट क्यों कर रहा है? जितना कंट्रोल कर सकता है उतना ही कंट्रोल करे, एक्स्ट्रा में कराने की जरूरत क्या है? और मैं इसलिए बोल रहा हूं कि NEET स्टूडेंट्स के लाइफ के साथ एनटीए खेल रहा है, अब एनटीए खेल रहा है। अब अगर वैसे स्टूडेंट्स जिनका सिलेक्शन होने वाला होगा 100% श्योर होंगे, उनके भी कॉलेज सेशन लेट होगा। वैसे स्टूडेंट्स जिनका सिलेक्शन हो भी सकता है, जिनका सिलेक्शन नहीं भी हो सकता है, उनका भी कहीं ना कहीं करियर खराब कर रहा है एनटीए। मैं आप सभी को बता रहा हूं क्यों। अभी देखें, एक तो काफ़ी डिले हो गया है, अब NEET Result में और डिले होगा। एमसीसी स्टेट काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा, उसके बाद फर्स्ट राउंड का मेरिट लिस्ट जारी करेगा, चाहे एमसीसी हो या स्टेट हो। फर्स्ट राउंड का मेरिट लिस्ट जारी करते करते नवंबर लास्ट हो जाएगा। अब मुझे बताएं कि 2022 में, 2022 में एनटीए ये कहे कि मैं फर्स्ट मई को, फर्स्ट मई संडे है, उसी दिन NEET एग्जाम कंडक्ट होगा NEET का, फिर स्टूडेंट्स पे कितना प्रेशर होगा ये किसी ने सोचा है?
खैर उस समय बात करेंगे। मैं ये अभी डिमांड करता हूं कि अगर इतना डिले इधर हो रहा है तो मई मंथ में अगर एग्जाम एनटीए कराने को सोचेगा तो थोड़ा ये भी सोच लेगा कि किस मंथ में रिजल्ट जारी किया है, कितना डिले किया है इस बार। ये स्टूडेंट्स को टाइम मिलना चाहिए अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए। अब मैं एक बात और बता दूं, जहां तक बात है ए स्टूडेंट्स का, मैंने प्रीवियस वीडियो बनाकर आप सभी को बताया था कि ये गलती कहीं ना कहीं ए स्टूडेंट्स का है। मैंने क्यों बताया था अब मैं क्लियर करता हूं। 12 सितंबर को एग्जाम हुआ था और ये दोनों स्टूडेंट्स 24 सितंबर को हाई कोर्ट में याचिका दायर किए। इतने दिन का गैप क्यों किया इन्होंने, जब इनको पता था कि मेरा ओ एम आर सीट और क्वेश्चन पेपर मिसमैच हुआ है, इनको 2 दिन 3 दिन के अंदर ही इस चीज़ को प्रोसेस करना चाहिए, राइट। मैं गलत बोल रहा हूँ या सही बोल रहा हूँ, आप सभी बताएं। और एक बात और बता दूं, ये क्वेश्चन पेपर है, एक सील यहाँ पे था। पहले क्या होता था ना, पिछले साल या उससे पहले भी एक यहाँ सील होता, ऐसा सील रेड कलर का, ये देखा है ना, ये वाला, ये वाला, ये वाला यहाँ भी होता था और यहाँ भी 3 सील होता था। अब सिर्फ एक सील कर दिया है। अब पता नहीं क्यों एनटीए ऐसा किया, ये भी एक लापरवाही है। एक बात और बता दूं, अगर दो स्टूडेंट्स का जो भी बोले एक्सचेंज हुआ था नहीं हुआ था, क्या प्रॉब्लम था, वो इंटरनल बात है। अगर मानो कि ये जारी ओ एम आर सीट इसके अंदर जारी किया है एनटीए, तो वो लोग कैसे चेंज कर सकता है? ये, ये बहुत बड़ी बात, आप खुद सोचें। ये मिस्टेक एनटीए के द्वारा ही हुआ है। मैं अपना प्रोस्पेक्टिस इस पॉइंट पे बता रहा हूं और I think आप सभी एग्री होंगे। तो एनटीए को मैनुअली चेक करके जल्द से जल्द रिजल्ट जारी करना चाहिए था, ये मेरा मेन पॉइंट है। और एनटीए इतना मिस्टेक इस बार किया है, अगर कैलकुलेट और काउंट करना शुरू करें तो वीडियो आधे घंटे का हो जाएगा। तो बस मुझे आप सभी को इतना ही बताना था, अभी इतना ही।